लोकसभा चुनाव में मिली हार के बाद से Uttar pradesh में भारतीय जनता पार्टी अभी भी हार के सदमे से उबर नहीं पा रही है। स्थिति ऐसी हो गई है कि तमाम समीक्षा बैठकों में जूतालात की स्थिति बन गई। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और चुनाव हारने वाले प्रत्याशियों के बीच गजब की लड़ाई देखने को मिल रही है। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी ने एक टास्क फोर्स बनाई थी। 4 जून को जो नतीजे आए उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के हौसले Uttar pradesh में बुरी तरीके से टूट गए। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने 80 सदस्यों वाली एक टास्क फोर्स बनाई। इस टास्क फोर्स में जो 80 लोग थे उनको अलग-अलग टीम्स में बांटा गया और दो-दो लोकसभा सीट की जिम्मेदारी सौंप दी गई। अब जब ये लोग समीक्षा बैठक करने के लिए अलग-अलग सीटों पर पहुंचे तो सबसे बड़ी नाराजगी जो खुलकर सामने आई वो ये कि तमाम प्रत्याशियों ने, तमाम हारे हुए सांसदों ने ये बात कही कि सिटिंग विधायकों ने सपोर्ट नहीं किया, सिटिंग विधायकों की वजह से हम चुनाव हार गए। जबकि कार्यकर्ताओं का यह कहना है कि जो प्रत्याशी थे यानी जो सांसद थे उन्होंने क्षेत्र की तरफ देखना ही बंद कर दिया, कार्यकर्ताओं की बात तक नहीं सुनते थे। और दोस्तों, ये दावा हम आपसे कोई हवा हवाई नहीं कर रहे, हमारे पास इसके पुख्ता प्रमाण भी हैं। बात शुरू करते हैं सिद्धार्थनगर से। सिद्धार्थनगर की इटवा विधानसभा क्षेत्र में समीक्षा बैठक हो रही थी। समीक्षा बैठक में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कुछ कार्यकर्ताओं पर समाजवादी पार्टी को चुनाव लड़ाने का आरोप लगा दिया। ये आरोप लगाते ही बैठक में हंगामा मच गया और एक दूसरे के कॉलर पकड़ने की लड़ाई शुरू होने लगी। लड़ाई इतनी ज्यादा बढ़ गई कि समीक्षा बैठक करने के लिए टास्क फोर्स के जो मेंबर आए थे, जो बड़े नेता आए थे, वो भी दबी गली से निकल गए। कुछ ऐसा ही अयोध्या में देखने को मिला। अयोध्या की हार भारतीय जनता पार्टी के सीने पर पत्थर की तरह पड़ी है और वो आज भी इस बात को हजम नहीं कर पा रही कि हम अयोध्या में चुनाव हार गए। अयोध्या में समीक्षा बैठक करने के लिए कोई और नहीं, खुद BJP के प्रदेश अध्यक्ष गए थे। दरअसल इस टास्क फोर्स के मेंबर्स को यह काम दिया गया था कि आप जिस क्षेत्र की, जिस लोकसभा सीट की समीक्षा करेंगे वहां पर अलग-अलग विधानसभा क्षेत्रों में जाएंगे, अलग-अलग पदाधिकारियों से मिलेंगे और कार्यकर्ताओं से मिलेंगे। आलम यह हो गया कि प्रदेश अध्यक्ष के सामने ही कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए, लल्लू सिंह पर आरोप लगाने लगे। लल्लू सिंह बार-बार कहते रहे कि मेरे खिलाफ कोई नाराजगी नहीं थी, लेकिन कार्यकर्ताओं के पास आरोपों का एक लंबा पुलिंदा था और उन्होंने बताना शुरू कर दिया, जिसके बाद से लल्लू सिंह खुद भगले झांकने लगे। अयोध्या की स्थिति यही रही, सिद्धार्थनगर में यही स्थिति थी। सहारनपुर, सहारनपुर में तो गजब के आरोप देखने को मिले। सहारनपुर में इमरान मसूद चुनाव जीते हैं और यहां BJP के राघव लखनपाल चुनाव हार गए। लेकिन यहां चुनाव हरवाने में सबसे बड़ी भूमिका बताई जा रही है पीडब्ल्यूडी विभाग के राज्य मंत्री कुंवर ब्रजेश सिंह की। अब कार्यकर्ताओं ने तो यहां तक शिकायतें कर दी, खबरों में यहां तक दावा किया गया है, कार्यकर्ताओं ने आरोप लगा दिए कि कुंवर ब्रजेश सिंह ने ही सहारनपुर के नानौता में जो ठाकुरों की महापंचायत हुई उसको फंडिंग की थी, क्योंकि वो राघव लखनपाल को चुनाव हराना चाहते थे। ऐसे ही आरोप यहां पर तमाम सिटिंग विधायकों पर लगे।
यानी दोस्तों, आप जिधर देख लीजिए, भारतीय जनता पार्टी में जो भी समीक्षा बैठकें हो रही हैं, वहां पर स्थिति कुछ ऐसी ही बनी है। अब जून के दूसरे हफ्ते में ही कानपुर और बुंदेलखंड क्षेत्र की समीक्षा हुई। अब इस क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी कन्नौज की सीट हार गई, जहां पर 2019 में वो चुनाव जीती थी। कन्नौज की सीट हारने के साथ साथ अगर आप देखें तो कानपुर और अकबरपुर को अगर आप छोड़ दें, इन सीटों पर तो भारतीय जनता पार्टी को जीत मिली, लेकिन बाकी तमाम सीटें ऐसी हैं जहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई। लखनऊ में राजनाथ सिंह आए थे। राजनाथ सिंह के कार्यक्रम को लेकर तमाम तैयारियां, बैठक हो रही थी। उन बैठकों में नाराजगी फूट गई। लखनऊ में भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं नीरज बोरा, उन्होंने तमाम आरोप लगाए कि पुलिस प्रशासन ने उनके साथ भी बदसलूकी की, शिकायतें करने के बावजूद सुनवाई नहीं होती। आरोप यहां तक लगा दिए गए कि थानों कचहरी में कोई सुनवाई नहीं होती, थाने में भारतीय जनता पार्टी के विधायकों के फोन पर रिप्लाई नहीं मिलता, कार्रवाई तो दूर की बात है। यानी भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से इन दिनों पसोपेश में फंसी हुई है, चुनाव हारने के बाद जो कहा जाता था कि भाजपा का संगठन बहुत मजबूत है, पन्ना प्रमुख से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष तक भाजपा के पास जैसा संगठन है ऐसा संगठन किसी के पास नहीं, तो अब वो नाराजगी खुल के आ रही है और भाजपा में परत दर परत कई दरारें देखने को मिल रही हैं। ये देखने को मिल रहा है कि भाजपा के अंदर सिर फुटौवल की स्थिति है। अब दोस्तों, वो विधायक घबराए हुए हैं जिनके खिलाफ शिकायतें हो रही हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ढाई से तीन साल बाद विधानसभा चुनाव होना है और अगर ये शिकायतें आधार बन गई, अगर ये साबित हो गया कि विधायकों ने ही कई सीटों पर चुनाव हरवा दिया है, तो इन विधायकों का टिकट भी कट सकता है, चुनाव लड़ना मुश्किल हो सकता है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी में जो चुनाव हारे हैं उनसे ज्यादा अब विधायक टेंशन में है और जो चुनाव हारे हैं उन्होंने भी कसम खा ली है कि चुनाव हरवा के ही दम लेंगे। एक झगड़ा संगीत सोम वर्सेस संगीत संजीव बालियान का चल ही रहा है और उसके बाद तमाम सीटों पर यही स्थितियां देखने को मिल रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी के चुनाव हारे प्रत्याशी और कार्यकर्ताओं में, विधायकों में गजब की नाराजगी है। अब यह नाराजगी भारतीय जनता पार्टी का कितना नुकसान करेगी दोस्तों, क्योंकि आने वाले वक्त में Uttar pradesh में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव भी होने वाला है और अगर ये नाराजगी, ये सिर फुटौवल ऐसे ही बना रहा तो भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर करारी हार का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, ये खबर आप मेरे साथ ulta chasma uc पर देख रहे थे। मेरा नाम चंद्रकांत है। फिलहाल के लिए मुझे इजाजत दीजिए। आपकी कोई राय है तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। नमस्कार।